हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं अनुपम और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Anupam classes में। दोस्तों, आप सभी से गुजारिश है कि जब भी आप चैनल पे आते हैं, वीडियो देख रहे होते हैं, तो प्रत्येक वीडियो को कम से कम 10 से 15 मिनट ज़रूर देखें, क्योंकि जब आप 2 से 3 मिनट देख के चले जाते हैं तो जो चीज़ें मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप तक पहुंचाना चाहता हूं, वो आप तक नहीं पहुंच पाते और मेरी पूरी मेहनत बेकार चली जाती है। ओके, तो देखिए, मैं बेसिक पढ़ाता ज़रूर हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं कि मैंने अच्छे क्वेश्चंस नहीं कराए हैं, वो भी मैंने कराए हुए हैं आगे, आप पूरी वीडियो देखिए तो कम से कम, ठीक है। तो दोस्तों आगे से वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और दूसरी बात दोस्तों ये है कि जब आप चैनल पे आ गए हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो वीडियो को लाइक भी कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। ओके, thank you. तो देखिए, अब हम लोग लेखपाल भर्ती में गणित की क्लासेस चला रहे हैं। आठ क्लासेस हमारी हो चुकी हैं, आज ये नाइन्थ नंबर की क्लास है। रेखा गणित हमारा कंप्लीट हो चुका है, अलजेब्रा चल रहा है, ठीक है। दो तीन क्लासेस हमारी बची हैं अलजेब्रा की, फिर हम अंक गणित पर आएंगे। क्लियर? तो देखिए, जो हमारे बीजगणित का सिलेबस था, इसमें हम लोगों ने L C M H C F और उसमें रिलेशन कर लिया है और युगपत समीकरण कर लिया है। आज जो हमारा टॉपिक है वो है द्विघात समीकरण। ओके, और यहाँ पर इसके भी हम पंद्रह क्वेश्चन करने वाले हैं, सभी क्वेश्चन आए हुए हैं पेपर में। क्लियर? तो सबसे पहले हम बेसिक पढ़ेंगे। सबसे पहले बेसिक कि द्विघात समीकरण होती क्या है यार, क्या है द्विघात समीकरण। आपने ऐसी इक्वेशंस देखी होंगी जैसे x square plus x plus five equal to zero. इसमें च, इसमें चर क्या है, एक्स ही तो चर है। जब किसी चर की अधिकतम पावर दो हो, भाई इस इक्वेशन में एक्स की अधिकतम पावर कितनी है, दो, तो हम बोल देंगे ये द्विघात समीकरण है। ऐसे ही दूसरी इक्वेशन भी हो सकती है, जैसे y की इक्वेशन हो सकती है, है ना, y का square plus five y plus two equal to zero. तो यहाँ पे देखिए अचर क्या है, सॉरी चर क्या है, y है, और इसकी अधिकतम पावर क्या है, दो, तो ये क्या है, द्विघात समीकरण। अब इसी द्विघात को ही हम क्या बोलते हैं, वर्ग समीकरण, क्योंकि भाई पावर टू होती है, जब ए की पावर टू है तो उसका मतलब क्या है, ए का स्क्वायर है या ए का वर्ग है, इसलिए इसको वर्ग समीकरण भी बोलते हैं। क्लियर? अब देखिए यहाँ पर क्योंकि x की अधिकतम पावर दो है तो यहाँ पर जो x की वैल्यू होंगी वो कितनी होंगी, दो होंगी, ठीक है, यानी x के दो मान होंगे। क्लियर है? तो अब हम बात करते हैं समीकरण को हल करना। समीकरण को हल करने का दो तरीके हो सकते हैं हमारे पास हैं, एक तो हो सकता है फैक्टर मेथड और दूसरा हो सकता है फॉर्मूला लगा के, ठीक है। फॉर्मूला कौन सा होता है हमारा, वही श्रीधराचार्य वाला फॉर्मूला लगता है, ठीक है। यहाँ पे तो पहले हम फैक्टर मेथड लगाते हैं सिंपल बेसिक तरीके से। पहला क्वेश्चन जो है हम ऐसे करेंगे बेसिक तरीके से, यानी फैक्टर मेथड से। देखिए होता क्या है कि देखिए एक्स स्क्वायर का जो मल्टीपल में है, यहाँ पे मल्टीपल में क्या है, वन, ठीक है, जितना भी है उसकी मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे इस वाले टर्म से जिसमें एक्स नहीं है उससे करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो कितना हो जाएगा, दस एकम दस। अब इस दस के फैक्टर करते हैं, जैसे कि दो दो के फैक्टर करते हैं, सॉरी दस से करेंगे दो पंजे दस। अभी जो फैक्टर हुए दो और पाँच, इनका काम ये होता है कि यहाँ पर जो वैल्यू लिखी है एक्स के साथ में सेवन, कुछ भी करो दो और सात पाँच के साथ कुछ भी करो सात आ जाए, तो क्या कर सकते हो, दो और पाँच को जोड़ दो, सिंपल बात ये हो सकती है ना, दो और पाँच को भाई जोड़ दिया हमें सात हो जाएगा। तो इसको हम अगली लाइन में लिखते हैं, क्या बनेगा हमारा ये, ये बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का टू एक्स प्लस का टेन इक्वल टू ज़ीरो, यही बन रहा है। अब देखिए पहले दो टर्म जो हैं इसमें से हमारा एक्स कॉमन हो जा रहा है, एक्स कॉमन हो जाएगा तो क्या बचेगा, एक्स प्लस फाइव। क्यों कर रहे हैं ये आपको समझ में आ जाएगा यहाँ पे। अब देखिए आगे के जो दो, दो टर्म है इसमें क्या हो रहा है, हमारा दो कॉमन आ रहा है, कितना हो जाएगा एक्स प्लस का फाइव। अब देखिए यहाँ से इससे क्या हो रहा है कि x plus five x plus five फिर से कॉमन मिल रहा है दोनों में हमें, तो एक्स प्लस फाइव यहाँ पे कॉमन लिया हमने और एक्स प्लस टू बच गया हमारा, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो। अब देखिए दोनों में से हम दोनों चीज़ों को एक एक बार ज़ीरो करते हैं, एक बार x plus five equal to zero रखते हैं और एक बार x plus two equal to zero रखते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस का टू, और यहाँ से x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x बराबर माइनस का पाँच। तो यानी x की कितनी वैल्यूज आई हमारी, दो, यानी x के कितने हल हैं, दो हल हैं, यानी x equal to five और x equal to two. Clear है। चलिए ये तो हो गया हमारा फैक्टर मेथड, बेसिक तरीका, सभी फॉर्म सभी क्वेश्चन में ऐसे ही करते हैं, ठीक है। अब हम फॉर्मूला लगाते हैं, यहाँ पर एक क्वेश्चन लेंगे यहाँ पर जिसमें हम फॉर्मूला लगा के बताएंगे आपको, क्लियर है। तो वो जो फॉर्मूला होता है उसको हम बोलते हैं श्रीधराचार्य फॉर्मूला। अच्छा चलो ये तो बात हो गई। अब देखिए एक तो ये इक्वेशन हमारी दी गई है, एक स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है। स्टैंडर्ड इक्वेशन का मतलब समझ रहे हैं, देखिए ए एक्स का square plus b x plus c equal to zero, ये हमारी स्टैंडर्ड इक्वेशन है। क्लियर। जितनी भी इक्वेशन हमारी द्विघात समीकरण होंगी इसी पैटर्न को फॉलो करेंगी। अब इसकी तुलना क्या करते हैं, इससे कर देते हैं, जो ऊपर इक्वेशन दी गई है इसकी जो तुलना है इससे करते हैं। तो x एक जगह पे हमने क्या लिखा हुआ है भाई, एक्स स्क्वायर का गुणांक a है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, तीन है, तो यानी a इक्वल टू कितना हो जाएगा, तीन। अब ऐसे ही टेन एक्स यहाँ पे कितना है, बी एक्स, यानी कि b इक्वल टू कितना है यहाँ पे, टेन। ऐसे ही देखिए सी, सी इक्वल टू कितना है, माइनस का एट, सी इक्वल टू कितना है, माइनस का एट। क्लियर। चलिए अब हम लगाएंगे यहाँ पे श्रीधराचार्य फॉर्मूला, क्योंकि फॉर्मूले में इन ए बी सी की जो वैल्यू है वो डालनी पड़ती है, इसलिए हमने पहले स्टैंडर्ड इक्वेशन आपको बताई। क्लियर। चलिए अब वो जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है भाई, x की वैल्यू ही तो फाइंड करता है, तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस का b प्लस माइनस, दो साइन होते हैं, plus minus under root, under root के अंदर क्या होगा, बी स्क्वायर माइनस का four a c upon two a ठीक है, तो ये जो फॉर्मूला है ये इसको बोलते हैं श्रीधराचार्य फॉर्मूला। अब इसी में ए बी सी की वैल्यू हम इस इक्वेशन के लिए इसमें डालेंगे और एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो एक्स इक्वल टू कितने, माइनस की बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस तो फॉर्मूले में है, टेन लिख दिया हमने, प्लस माइनस अंडर रूट, देखिए बी कितना है यहाँ पे, बी टेन है तो टेन का स्क्वायर यानी टेन का स्क्वायर माइनस का फोर, ए कितना है थ्री, सी कितना है माइनस का eight, clear, upon two A, two कितना है, सॉरी ए कितना है थ्री है। अब यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा माइनस का दस प्लस माइनस दस धाम सौ हो जाएगा। देखिए अंडर रूट के अंदर जितना भी है उसको हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं तो ये जाएगा सौ और माइनस आठ त्रिक चार तिहाई बारह और बारह अट्ठे कितना होता है, बारह अट्ठे छियानबे, तो यहाँ पे कितना बचेगा, चार बच जाएगा। अब चार का अंडर रूट लेंगे हम यहाँ पे, कितना बचेगा दो, ठीक है ना, तो ये हमारा हो जाएगा दो। अब यहाँ पे कितना, दो तीन दूने छः, क्लियर है। तो एक बार क्या करेंगे हम यहाँ पे, अब दो वैल्यू निकलेंगे क्या, क्योंकि भाई एक बार जो हम पहली बार में लेंगे तो माइनस का टेन और प्लस का टू लेंगे, अपॉन कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। तो ये हमारी वैल्यू आ जाएगी माइनस का आठ बटे छः, या हमें कह सकते हैं कि माइनस का चार बटे तीन। एक वैल्यू तो हमारी कितने आ गई, माइनस का चार बटे तीन। अब दूसरी बार में हम क्या लेंगे, यहाँ पे हम इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, क्या हो जाएगा, एक बार लेंगे हम कितना, माइनस का टेन और माइनस का टू अपॉन सिक्स, यानी कि माइनस का बारह बटे छः, कितना हो जाएगा माइनस का टू, और एक वैल्यू कितनी आ गई हमारी माइनस का दो, ये वैल्यू आ गई और ये हमारी आ गई वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल आपको कुछ नहीं करना था, इस फॉर्मूले में डालना था ए बी सी की वैल्यू और आपका सॉल्व कर लेना है, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी आसान तरीका है, बट ज़्यादा आसान पहले वाला पड़ता है हमारा, क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं। अब ये हमारा क्वेश्चन आया है पहला, इतना तो मैंने समझाया था अभी तक। ये क्वेश्चन है जो पेपर में आ चुका है। अब इसके मूल क्या होंगे, यानी कि इसका सोल्यूशन यानी एक्स की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अब वही चीज़ है ना, अब हम गुणनखंड मेथड लगाएंगे। यहाँ पे एक्स का मल्टीप्लिकेशन में क्या है, इसका मल्टीपल क्या है, वन ही तो है। अब नौ इक्कन नौ, ठीक है। अब इसको नौ का हम गुणनखंड करते हैं तो तीन इंटू तीन हो जाएगा। अब जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है फोर रूट थ्री हमको लाना है, कुछ भी करें इस तीन तीन इंटू तीन का कुछ भी करें बट फोर रूट थ्री हमारा आ जाए। कैसे आ सकता है, आप खुद सोचने वाली बात है यहाँ पे। तो थोड़ा सा ये समझिए कि आ, इसको हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं कि एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री रूट थ्री और माइनस का रूट थ्री, सॉरी यहाँ पे एक्स भी तो होगा मल्टीप्लाई में, देखो ये एक्स है तो यहाँ पे एक्स भी तो लिखेंगे यार, ठीक है। Root three root three x minus का रूट थ्री एक्स प्लस का नाइन इक्वल टू ज़ीरो। भाई हमने किया क्या है, कुछ नहीं किया, इन दोनों को जोड़ के क्या आ जाएगा, फोर रूट थ्री आ जाएगा, नहीं आ जाएगा, आ जाएगा। तो बस इतना ही तो हमें करना था, अलग करना था, हमने कर लिया। गुणनखंड वाला कैसे किया, देखो थ्री इंटू थ्री बन रहा था, बट थ्री इंटू थ्री से हमारा फोर तो बन नहीं रहा, तो इस थ्री को हमने फिर से तोड़ लिया, root three into root three और इंटू थ्री, ठीक है। तो एक थ्री रूट थ्री यहाँ पे आ गया और एक रूट थ्री यहाँ पे आ गया, क्लियर। इस तरह से हमने किया है यहाँ पर। अब देखिए इसमें से हमारा कॉमन कॉमन क्या हो जाएगा, एक्स कॉमन हो जाएगा, तो x minus three root three यहाँ बच जाएगा और यहाँ से माइनस का रूट थ्री कॉमन हो जाएगा, क्या बचेगा, एक्स यहाँ पे माइनस का थ्री रूट थ्री ही बचेगा, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो। अब देखिए दोनों में से x minus three root three यहाँ पे कॉमन मिल रहा है, तो क्या बचेगा, x minus root three equal to zero. और जब हम दोनों को इक्वल टू करेंगे, इस वाले टर्म को ज़ीरो करेंगे और फिर एक, एक टर्म को ज़ीरो करेंगे, तो x की वैल्यू एक क्या आ जाएगी, थ्री रूट थ्री, और एक वैल्यू आ जाएगी x बराबर रूट थ्री, ठीक है। तो ये हमारी दो वैल्यूज़ आ जाएंगी आप, ठीक है। सिंपल देख लें आप कौन सा ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है, तो ये हमारा ऑप्शन मैच कर रहा है पहला वाला, नहीं नहीं पहला नहीं, दूसरा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। तो इसमें कुछ सिंपल था यार, आप चाहें तो इसमें फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये क्वेश्चन आया हुआ है पेपर में। तो अगला क्वेश्चन सेकंड नंबर देखो क्या है, आ, कह रहा है कि एक्स प्लस वन ब्रैकेट में x square plus two a x और प्लस ए माइनस वन में, आ, में एक्स का एक मूल क्या होगा, यानी कि एक्स की एक वैल्यू क्या होगी, ये हमें फाइंड करना है। तो आप चाहें तो फॉर्मूला लगा सकते हैं या आप बेसिक मेथड लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बेसिक लगाऊंगा। देखो इक्वेशन वही है, ए की जगह पे हमने क्या लिख दिया है, ए प्लस वन, और बी की जगह पे हमने टू ए लिख दिया है और सी की जगह पे ए माइनस वन लिख दिया है, ठीक है। तो हमें करना क्या है कि जब गुणनखंड करें तो यहाँ पे कैसे भी करके टू ए लाना है। अब टू ए कैसे आ सकता है, देखो a plus one x square plus two a x और plus a minus one equal to zero, यही तो इक्वेशन हमारी। अब इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, a plus one एक्स का square plus a plus one x, और एक बार ऐसे कर सकते हो ए माइनस वन एक्स, ठीक है, और बाकी हमने सिंपल लिख लिया। तो हमने नया क्या किया यहाँ पे है, नया बस टू ए एक्स को हमने ये कर लिया है, ठीक है, क्योंकि ये करने के बाद वापस तुम्हारा अगर जोड़ोगे, इसको खोलोगे तो फिर टू ए एक्स ही आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या किया है, पहले इस वाले टर्म में इन दोनों में हमें क्या करना है, जैसे जो हमें ब्लू अंडरलाइन किया है ए प्लस वन कॉमन मिल जाएगा, a plus one x common मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। तो हमारे पास बचेगा क्या अंदर, ये बचेगा एक्स और प्लस वन, ये हमारा अंदर कॉमन बचेगा। अब ऐसे ही ए माइनस वन कॉमन ले लेंगे, अंदर क्या बचेगा एक्स प्लस वन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स प्लस वन, ये कॉमन, और यहाँ पे जो बचा हुआ है ए प्लस वन एक्स और प्लस ए माइनस वन। देखिए जब आप इसको खुद करेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा, इक्वल टू ज़ीरो। तो एक बार को हम जब ज़ीरो करेंगे तो x प्लस वन वाले टर्म को ज़ीरो करेंगे तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का वन। तो इसमें से एक मूल देखिए अगर ऑप्शन में मिल रहा है तो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। देखिए है कुछ क्वेश्चन में नहीं, कुछ भी क्वेश्चन में नहीं है, बट ये क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लियर है। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं यहाँ पर हम इस टाइप का, फिर हम टाइप क्वेश्चन को बदलेंगे। ये भी पेपर में आए हुए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, ये आपने कक्षा छः सात आठ में लगाया, शायद कक्षा आठ में लगाया होगा आपने क्वेश्चन। एक्स की power four minus twenty five x square plus एक सौ चौवालीस इक्वल टू जीरो में एक्स के धनात्मक मान क्या है। देखो हम पढ़ क्या रहे हैं द्विघात समीकरण, बट एक्स की पावर फोर आ गया है, अब क्या करें। तो हम देखो सिंपल कर सकते हैं कि हम एक्स का स्क्वायर को अगर y मान लें, एक्स स्क्वायर को y मान लें, तो हमारी ये इक्वेशन ही पूरी बदल जाएगी। क्या इक्वेशन बदल जाएगी? फिर इस, इस, इस वाली इक्वेशन को हम कैसे लिख सकते हैं, देखो हमने क्या किया, एक्स स्क्वायर इक्वल टू लिख दिया y, ठीक है। तो हम नई इक्वेशन बना रहे हैं, अब क्या बनेगी, y का स्क्वायर माइनस का पच्चीस, क्योंकि एक्स स्क्वायर की जगह पर हमने y ले लिया तो ये y हो जाएगा, प्लस का एक सौ चौवालीस इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ पर भी हम एक सौ चवालीस का जो है फैक्टर करेंगे पहले, ठीक है, तभी कुछ हो पाएगा। एक सौ चालीस का फैक्टर कर रहे हैं तो दो से कट जाएगा, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार हो जाएगा, और फिर दो से दो तीन छः, दो छंग बारह, और दो से दो एक दो, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, है ना, और दो नौ अठारह और तीन तीन नौ, ठीक है। अब ये दो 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 और फिर तीन तीन, ठीक है। अब इसको कुछ भी करके हमें जितनी भी यहाँ पे गुणनखंड है कुछ भी करके हमें पच्चीस लाना है। क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ पे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, और आठ दूनी सोलह, ठीक है, और सोलह नौ पच्चीस है ना, यहाँ पे हो जाएगा देखिए दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और सोलह और तीन तिहाई नौ, सोलह नौ पच्चीस हो जाएगा यहाँ पे। तो इसको हम कैसे ले सकते हैं, माइनस का सोलह वाई, ठीक है, और माइनस का नौ वाई और एक सौ चवालीस, ठीक है, माइनस में जुड़ के माइनस पच्चीस हो जाएगा। देखिए वहाँ से, यहाँ से हम माइनस कॉमन ले सकते हैं, सॉरी वाई कॉमन ले सकते हैं, वाई माइनस सोलह और यहाँ पे माइनस का नाइन कॉमन लेंगे तो वाई माइनस कितना हो जाएगा, नौ एक नौ और नौ नौ छंग नौ छाक चौवन, ठीक है, चौवन हो जाएगा सोलह। देखिए y equal to y minus सोलह कॉमन हो जाएगा फिर से और y minus nine हो जाएगा ज़ीरो। क्लियर, इतना समझ में आ रहा है। अब देखिए y equal to सोलह हम रख सकते हैं, y equal to सोलह कर सकते हैं क्योंकि इस वाले टर्म को हम अगर ज़ीरो करेंगे आ जाएगा, लेकिन y equal to क्या दिया हुआ है, साथ में हमें ये भी तो दिया हुआ है कि y equal to हमने माना था एक्स स्क्वायर, तो x square is equal to क्या हो जाएगा सोलह, जिससे कि हमारी वैल्यू x की कितनी आएगी सोलह, किस, किसका, किसका रूट है भाई, चार का ही तो है स्क्वायर, प्लस माइनस फोर, ठीक है। ऐसे ही यहाँ से जो हमारी वैल्यू आएगी वो क्या हो सकती है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, y minus nine, nine equal to zero और y equal to हो जाएगा नाइन, y की जगह पे क्या लिख सकते हैं, x square equal to nine, यानी x की वैल्यू कितनी हो जाएगी प्लस माइनस थ्री। तो हमसे पूछा था कि धनात्मक वैल्यूज़, तो धनात्मक क्या है, x की धनात्मक वैल्यू यहाँ पे चार है और यहाँ पे तीन है, चार और तीन, ठीक है। केवल हमें धनात्मक वैल्यूज़ को देखना यहाँ पे है, ठीक है। तो धनात्मक कौन सी वैल्यू है, पहला ऑप्शन में, ठीक है। अगर हमसे ऋणात्मक पूछता तो हम किसमें लगाते हैं, माइनस थ्री माइनस फोर में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे चार वैल्यूज आई हैं, क्योंकि x की पावर फोर है तो चार वैल्यूज आई, कितनी, देखिए माइनस का चार, माइनस का माइनस का चार, प्लस का चार और माइनस का तीन, प्लस का तीन, ठीक है, इसलिए हमारी चार वैल्यूज आए थे, बट हमें धनात्मक लेना था, धनात्मक हमने कर लिया। चलिए ये तो बिल्कुल हलवा चीज़ें थी जो हमेशा आप करते आए हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं अलग चीज़, बिल्कुल वो अलग चीज़ क्या है, द्विघात समीकरण के मूलों का योग और गुणनफल। जिसे हमारी ये स्टैंडर्ड इक्वेशन दी हुई है a x square plus b x plus c equal to zero. अब हम डायरेक्टली इसमें से मूलों का योग निकाल सकते हैं। कैसे, अगर हमारे मान लें कि हमारे जो दो, दो मूल हैं वो क्या है, अल्फा है, एक मूल अल्फा है और दूसरा बीटा है, ठीक है, ये उसके मूल है यानी कि एक्स की वैल्यूज हैं मान के चलो। तो मूलों का जो योग होता है वो क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा योग इक्वल टू क्या हो सकता है, योग इक्वल टू अल्फा बीटा क्या होगा, माइनस का बी अपॉन ए, ठीक है, यानी alpha plus beta equal to क्या होगा, माइनस का बी अपॉन ए। अगर हमें इक्वेशन पता है तो आप डायरेक्टली मूलों का योग निकाल सकते हैं, साथ में मूलों का गुणनफल भी निकाल सकते हैं। कैसे, alpha into beta equal to क्या हो जाएगा, C upon A, C upon A. तो आप इसको चाहे फॉर्मूला समझ लें या आप सिंपल समझ लीजिए कि, अ, ट्रिक समझ लीजिए, कुछ भी समझ लीजिए, बट ये फॉर्मूला ही है, alpha plus beta equal to minus का बी अपॉन ए और alpha beta equal to C upon A, बस खत्म बात। इससे इस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछ सकता है पेपर में, ठीक है। अच्छा, अब इसके साथ में थोड़ी चीज़ें और समझ लेते हैं कि कभी-कभी क्या होता है कि हमें मूल दिए होंगे किसी समीकरण के, हमें मूल दिए होंगे, हमसे कहेगा कि समीकरण बनाओ, केवल मूल दिए, हमसे कहेगा कि पाँच, एक मूल पाँच है, एक, एक मूल चार है, तो वो द्विघात समीकरण क्या होगी, ठीक है। तो हम सिंपली ऐसा कर सकते हैं, एक तरीका क्या हो सकता है कि x minus और जो वैल्यू दी है, पाँच दिया है तो पाँच लिख दिया, फिर से x minus लिखो और फिर जो भी दिया है चार, जैसे दूसरा मूल अगर चार है तो चार लिख दिया, अब इक्वल टू ज़ीरो कर दो। अब इसको थोड़ा सा मल्टीप्लाई कर लोगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स माइनस का फोर एक्स माइनस माइनस प्लस और पाँच जो के बीस इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस का nine x plus twenty equal to zero. ये हमारी इक्वेशन प्राप्त हो जाएगी। हमें केवल इतना दिया था, हमें केवल दिया है पाँच और चार किसी इक्वेशन के मूल हैं, तो ये इक्वेशन हमें प्राप्त हो सकती है। इस तरह से क्या करना होगा, x माइनस अल्फा करो और x minus beta equal to zero. अब अल्फा बीटा की वैल्यू डाल दो, अल्फा बीटा कितना है पाँच और चार, बस मल्टीप्लाई करके ये इक्वेशन हमारी मिल जाएगी। क्लियर? तो एक तो तरीका ये हो सकता है इक्वेशन प्राप्त करने का। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, एक मिनट सॉरी, तो दूसरा तरीका हमारा ये है कि जब मूलों का योग और गुणनफल दिया हो तो आप डायरेक्टली क्वेश्चन लिख सकते हो। क्या क्वेश्चन लिखोगे आप कि एक्स स्क्वायर माइनस का मूलों का योग इंटू एक्स प्लस का गुणनफल।
equal to zero, ये हमारी इक्वेशन बनेगी। या इसको हम ऐसे लिखें कि एक्स स्क्वायर माइनस का alpha plus beta x plus alpha beta equal to zero. तो अगर हमें अल्फ़ा प्लस बीटा दिया हो और अल्फ़ा बीटा यानी कि गुणनफल और योगफल दिया है तो आप डायरेक्टली इस फॉर्मूले से इक्वेशन प्राप्त कर सकते हो। क्लियर? तो दोनों चीज़ें मैंने बता दी हैं। अब इस पर एक बेस्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, तब समझ में अच्छे से आएगा हमारा, ठीक है। तो कह रहा था कि द्विघात समीकरण जिसके मूलों का योग तीन और गुणनफल माइनस दस है तो वो समीकरण क्या होगी। तो मैंने बताया था कि भाई एक्स स्क्वायर लिखना है आपको, माइनस लगा के, ये ये फॉर्मूले में है, माइनस योग यानी कि alpha plus beta equal to sorry plus alpha beta और इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है हमारा, एक्स स्क्वायर लगाया माइनस योग कितना है, अल्फा प्लस बीटा कितना है, तीन दिया है, तो हमने थ्री यहाँ पे सॉरी एक्स भी होगा मल्टीप्लाई में, तो हो जाएगा थ्री एक्स प्लस का गुणनफल कितना दिया है, माइनस का दस, ज़ीरो। तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस का टेन इक्वल टू ज़ीरो, ये हो जाएगा हमारा। इसमें क्या ही कठिन था बताओ यार। तो ये तो हमारा फॉर्मूला है, इसमें वैल्यू डाली, आंसर आ गया, सिंपल। तो कौन सा आंसर होगा हमारा, option number A, option number A, ठीक है, मैच कर रहा है, सिंपल क्वेश्चन है यार, पेपर में आ सकता है, ठीक है। और आप इसको अल्फा बीटा पता नहीं क्या क्या लगाओगे, फिर कुछ भी करने की कोशिश करोगे, डायरेक्टली आंसर लिखो। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव भी ऐसा ही है लगभग लगभग, ठीक है। क्या कह रहा है कि आ, किसी द्विघात समीकरण के मूल जो हैं पाँच और छः हैं। तो यार अभी मैंने कराया था कि सिंपल इसमें आप क्या लिखते हो, x माइनस का अल्फा और x माइनस का बीटा जब मूल दिए हो और इक्वल टू ज़ीरो कर दो। अब यहाँ पे अल्फा बीटा की वैल्यू डाल दो, अल्फा कितना है पाँच, बीटा कितना है छः, तो x माइनस पाँच एक्स माइनस का छः इक्वल टू ज़ीरो कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का छः और पाँच ग्यारह हो जाएगा ना, ग्यारह एक्स और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा छः पंजे तीस, तीस एक्स सॉरी तीस। ये हमारा, ये हमारी क्वेश्चन जाएगी द्विघात समीकरण, ठीक है, जो हमसे पूछी गई है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर बी मैच कर रहा है। यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर माइनस का इलेवन एक्स और प्लस का थर्टी, ठीक है। तो जब मूल दिए हो तब भी आप कर लोगे, और जब मूलों का योग और गुणनफल दिया हो तो भी आप कर लोगे, आसान है। अब एक नया क्वेश्चन यहाँ पे आया है जो कि इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ भी सकता है, बहुत आसान है। देखो हमसे क्या करा है कि टू माइनस रूट फाइव और two minus root two plus root five किसी द्विघात समीकरण के मूल हैं, तो वो समीकरण क्या होगी, आप बताओ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है ना, अच्छा क्वेश्चन है ये। तो मूल दिए हैं तो हम डायरेक्टली क्या करेंगे, x माइनस घटा देंगे, क्या करेंगे, टू माइनस रूट फाइव ये हमने घटा दिया, ठीक है, एक टर्म तो ये हो गई, दूसरी टर्म हमारी क्या होगी, x minus two plus root five, ठीक है, एक ये टर्म हमारी हो गई। अब इक्वल टू ज़ीरो रख देना है। अब दोनों को बस सॉल्व कर लीजिए, आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए यार थोड़ा सा ये लेंदी पड़ रहेगा मेरे हिसाब से, ये वाला जो तरीका है इसमें, देखिए जो देखो ऐसा थोड़ी नहीं है कि कोई चीज़ हमेशा आपके पास काम करेगी, नहीं ना, ये तरीका थोड़ा लंबा पड़ेगा। अब दूसरा तरीका हम यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है, करेगा ये भी काम, कोई दिक्कत नहीं है, बट हम दूसरा तरीका लगाएंगे, क्या बता रहे हैं अभी। देखो ये मूल ऐसे हैं कि इनका हम अगर योगफल ज्ञात करें, अल्फा प्लस बीटा, दोनों को जोड़ोगे तो क्या जाएगा भाई, ये, ये तो कट जाएगा, बचेगा कितना, चार, ठीक। अब दोनों की अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो अल्फा बीटा निकालें तो क्या हो जाएगा, टू माइनस रूट फाइव और टू प्लस रूट फाइव, क्या हो जाएगा, A square minus B square formula बनेगा, तो यानी दो का स्क्वायर और रूट फाइव का स्क्वायर, दो दूनी चार माइनस का कितना हो जाएगा पाँच इक्वल टू माइनस का वन। तो गुणनफल कितना आ गया माइनस वन, योग कितना आ गया माइनस प्लस का चार। इक्वेशन डायरेक्टली आप लिख सकते हो, क्या लिखोगे, एक्स स्क्वायर माइनस का योग इंटू एक्स और प्लस का सी, जो कि वैल्यू है हमारी, यानी ये ए बी, ए बी मतलब माइनस का वन इक्वल टू ज़ीरो। ये हमारा इक्वेशन बन जाएगी। हमारी क्वेश्चन ऑप्शन नंबर देखो क्या मैच कर रहा है इसमें, ऑप्शन नंबर हमारा मैच करेगा एक्स स्क्वायर, पहला ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे देखिए, ठीक है। आप उसको क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं तो बड़ा बड़ा लेंदी जाता है, तो इसलिए मैंने शॉर्टकट तरीका बताया है ना। जब मूल दिए हैं तो आप मूलों का गुणनफल भी तो ज्ञात कर सकते हो यार, मूलों का योगफल भी तो ज्ञात कर सकते हो, ये चीज़ मैं कह रहा हूँ आपसे। चलिए अब बिल्कुल डिफरेंट चीज़ आई है यहाँ पे, बिल्कुल ही डिफरेंट चीज़ आई है जो कि पेपर में पूछी जाती है और लोग समझ में नहीं पाते इसको, ठीक है ना। मूलों की प्रकृति, देखिए द्विघात समीकरण जब आपको दी गई है तो उसके मूल कैसे होंगे ये हम पता कर सकते हैं उसकी इक्वेशन देख के या इक्वेशन को थोड़ा सा आ, उस पर थोड़ा सी क्रिया करके। क्या एक चीज़ हम निकालते हैं, हमने देखा होगा कि द्विघात समीकरण का जो फॉर्मूला लगा रहे थे अभी हम, तो उसमें B square minus four A C आ रहा था, B square minus four A C आ रहा था श्रीधराचार्य वाले फॉर्मूले की। इस पूरे टर्म को हमने डी बोल दिया, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं विविक्तिकर, ठीक है, विविक्तिकर होता है ये, ठीक है। अब डी की वैल्यू क्या है, अगर डी की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है या ज़ीरो से छोटी है या ज़ीरो के बराबर है। अगर इन तीनों में से कोई भी कंडीशन आती है, और ऑब्वियस सी बात है तीन ही कंडीशन आएंगी, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि उनके मूल कैसे होंगे। अगर पहली कंडीशन, अगर मूल, अगर d जो है बड़ा है ज़ीरो से, ठीक है, तो जो मूल होंगे वो कैसे होंगे, वास्तविक होंगे, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट होंगे, अलग अलग होंगे, असमान होंगे, पहली बात। दूसरी बात, अगर d की वैल्यू, अगर इस विविक्तिकर की वैल्यू जो है यानी b square minus four A C की जो वैल्यू है ज़ीरो के बराबर आ गई, तो वास्तविक होगा प्लस समान होगा, सेम सेम, यानी कि x की जो दो वैल्यू आ रही थी वो एक ही वैल्यू होगी कुल मिला के, ठीक है। अब अगर तीसरी बात, d की वैल्यू अगर जीरो से छोटी है यानी निगेटिव आ गया, तो भाई जीरो से छोटी ही होगी, ऑब्वियस सी बात है, तब ये हम अवास्तविक हो जाएगा, यानी कि डिफरेंट तो होंगे होंगे, अवास्तविक यानी कि कोई रियल वैल्यू नहीं आएगी। अब इसको हम थोड़ा सा अप्लाई करेंगे तो आपको सम, अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्लियर है? तो देखते हैं कि ये ये अप्लाई कैसे होता है क्वेश्चंस पे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात है, हमसे कह रहा है कि यदि द्विघात समीकरण a x square minus four a x plus two a plus one equal to zero के मूल जो हैं समान हैं, तो ए की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो ए की वैल्यू क्या होगी, तो भाई देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पर भी हमें कह रहा है कि मूल समान है। मूल समान होने की कंडीशन क्या थी कि जो d है वो इक्वल टू होना चाहिए ज़ीरो के। अब d क्या था, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। अब b square minus four a c equal to क्या होना चाहिए, ज़ीरो के बराबर होना चाहिए। कहने का मतलब हमारा ये है, ठीक है। चलिए तो हम क्या करें कि इस वाली इक्वेशन में ए बी सी की वैल्यू निकालें और इसके इसमें रख दें, तो हमारा कहीं ना कहीं ए की वैल्यू निकल आएगी। तो स्टैंडर्ड इक्वेशन में लिखनी पड़ेगी। देखो यहाँ पे स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, a x square plus b x plus c equal to zero. इसकी तुलना करनी, इस वाले की और इस वाले की तुलना करते हैं। तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये तो ए ही रहेगी। बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी की जगह पे हम क्या लिख रहे हैं, देखें माइनस का फोर ए लिख रहा है, माइनस का फोर ए। सी की जगह पे क्या लिख रहा है, सी की जगह पे लिख रहा है टू ए प्लस वन, क्या लिखेगा, टू ए प्लस वन। अब इस चीज़ को हमें इसमें डालना पड़ेगा। मैं बहुत आराम से, बहुत ही प्यार से बता रहा हूँ। देखिए बी की जगह पे क्या लिखा है, माइनस का फोर ए, इसका स्क्वायर हो जाएगा माइनस का फोर, ए की जगह पे क्या डाला था ए, सी की जगह पे क्या डाला हुआ है टू ए प्लस वन। अब ये इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो के, ठीक है। अब बस इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। इसका स्क्वायर करोगे चाचा को सोलह, ए स्क्वायर माइनस का फोर ए Two a plus one equal to zero. या ऐसा कर सकते हैं कि सोलह ए स्क्वायर इक्वल टू के दर भेज दोगे तो क्या हो जाएगा, four a two a plus one, ठीक है। तो यहाँ से ए ए एक बार कट जाएगा, चार से कट जाएगा, चार चौके सोलह, तो यहाँ पे बचेगा आपका four a equal to two a plus one, ठीक है। थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं इसको। आ, ये हो जाएगा two a equal to one, यानी कि a equal to one by two. A की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई टू। हमसे यही पूछा था ए की वैल्यू क्या होगी, तो ए की वैल्यू ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे मैच कर रहा है, ठीक है, वन बाई टू। क्या किया हमने भाई, सिंपल सी कंडीशन हमें दी है साथ में, हमसे कह रहा था कि भाई मूल समान है, जब मूल समान होते हैं तो आप क्या कर सकते हो, जब मूल समान है तो डी हमारा क्या होगा, जीरो के बराबर होगा, हमने पिछले भी कंडीशंस में पढ़ा था। और डी की वैल्यू क्या होती है, b square minus four a c, विविक्तिकर, क्लियर, आंसर आ जाएगा आपका। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है, इसको करके जाइएगा, पे-, पेपर में आ भी सकता है ये। यदि अल्फा और बीटा समीकरण x square minus x plus two equal to zero के मूल हों तो one upon alpha plus one upon beta के, अ, का मान क्या होगा। अच्छा, जिसकी वैल्यू हमें निकालनी है उसको करके देखते हैं एक बार। One by alpha plus one by beta, ये तो हमें निकालना है। इसको थोड़ा सॉल्व करो यार, इसको सॉल्व करो तो क्या बनेगा, बीटा प्लस अल्फा, ये दोनों को जोड़ देने, ये तो बनेगा। तो इसका मतलब है कि दोनों का योगफल और दोनों का गुणनफल अगर हमें पता हो तो हम डायरेक्टली क्वेश्चन को कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, है ना। अब इस इक्वेशन में इसकी जब तुलना करोगे a x square plus b x plus c equal to zero से, तो दोनों का योग क्या आ जाएगा, alpha plus beta equal to क्या आ जाएगा, माइनस का b upon c, sorry minus का बी अपॉन ए, क्लियर है ना, माइनस का बी अपॉन ए क्या हो जाएगा। अब इस वाली इक्वेशन देखिए, माइनस बी कितना है, माइनस तो लगा ही लगा है, और माइनस का वन अपॉन ए कितना है, ये भी वन है, तो कुल मिला के वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन ही आ जाएगी। क्लियर है, अल्फा प्लस बीटा वन आ गया। ऐसे ही अल्फा बीटा है, दोनों का मल्टीप्लिकेशन क्या होती है, सी के बराबर होती है, सॉरी सी अपॉन ए के बराबर होती है, यही तो होता है। अब इसमें देखिए सी कितना है, टू है, इस वाले क्वेश्चन में यहाँ पे देख रहे हैं जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक जगह पे कितना दिया है, वन, दो हो जाएगा। कुछ नहीं करना भाई, वैल्यू रख दो बस आंसर आ गया। अब अल्फा बीटा की वैल्यू यहाँ पे रख दोगे, अल्फा प्लस बीटा कितना है वन, और अल्फा बीटा कितना है दिया है दो, आ गया आंसर वन बाई टू, यही हमारा आंसर है भाई। बहुत आसान क्वेश्चन है, हलवा क्वेश्चन इसको बोलते हैं, P equal to one by two, ठीक है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आ सकते हैं कि आप इक्वेशन से पहले, अ, इक्वेशन से क्या हमने निकाला है, दोनों का योगफल और गुणनफल निकाल दिया, बस वैल्यू डालना, आंसर आ गया। चलिए थोड़ा सा डिफरेंट बट वैसा ही क्वेश्चन है लगभग लगभग। क्वेश्चन नंबर नाइन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है। देखिए अल्फा और बीटा समीकरण two x square minus three x plus minus twelve के मूल हों, ठीक है, अल्फा और बीटा इस इक्वेशन जो है द्विघात समीकरण के मूल हैं, तो alpha square plus beta square का मान क्या होगा। देखो अब अल्फा का स्क्वायर प्लस बीटा का स्क्वायर, अब ऐसे तो डायरेक्टली हम कुछ कर नहीं सकते इसमें, तो ये देखो आपने A square plus B square का फॉर्मूला पढ़ा था, तो ये क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस बीटा का स्क्वायर माइनस का टू अल्फा बीटा, ठीक है। ये क्या है भाई, A square plus A plus B का स्क्वायर का फॉर्मूला ही तो है, बस हमने इधर उधर लिख लिया है। तो यहाँ से हमें ये पता चल रहा है कि ए प्लस बी और ए इंटू बी ये पता कर ले तो हमारा A square plus B square की वैल्यू पता हो जाएगी। क्लियर है, यही तो हमसे पता चल, यही तुमसे कह रहा है। तो यहाँ पे हम तुलना करने के बाद हम इसकी वैल्यूज़ लिख लेते हैं, ठीक है। तुलना करते हैं वही स्टैंडर्ड इक्वेशन से, तो ए कितना हो जाएगा हमारा, सॉरी ए, ए क्यों, अल्फा प्लस बीटा दोनों का योग कितना होता है, माइनस का बी अपॉन ए। बी कितना है, बी दिया हुआ है माइनस का थ्री और माइनस माइनस थ्री यानी प्लस हो जाएगा, थ्री अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है। Alpha beta alpha plus beta, अब अल्फा बीटा के क्या होगा, ये हो जाएगा सी अपॉन ए। अभी मैंने बताया था पिछले क्वेश्चन में, सी कितना हो जाएगा यहाँ पे, माइनस का ट्वेल्व दिया हुआ है और अपॉन टू दिया हुआ है, यानी कि माइनस का छः। सिंपल, आसान है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में हमें जो निकालना था उसकी वैल्यू डाल देते हैं। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, three by two, three by two का स्क्वायर माइनस का टू और अल्फा बीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस का छः। क्लियर, सॉल्व कर लो बस, तीन तिहाई नौ, दो दूनी चार और माइनस माइनस प्लस और छः दूनी बारह, बारह चौके अड़तालीस और अड़तालीस नौ सत्तावन, सत्तावन बटे चार, ये हमारी वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है भाई, alpha square plus beta square equal to क्या आ जाएगा, सत्तावन बटे चार। इस क्वेश्चन में यहाँ पे कोई ऑप्शन तो है नहीं, है ना, तो यही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो आपको ये पता होना चाहिए यार, ये तो बेसिक चीज़ें हैं, आपने बीजगणित में पढ़ा ही पढ़ा है, है कि नहीं। अगर नहीं पढ़ा तो यार यहाँ अप्लाई करें, यहाँ पे समझ लो। बस हमें अल्फा बीटा की वैल्यू निकालनी थी, वैल्यू रखनी थी, बस हो गया क्वेश्चन। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। अब ऐसे ही पांच क्वेश्चन और हैं, पाँच छः क्वेश्चन, इनको भी करेंगे बहुत अच्छे से तरीके से। ये क्वेश्चन पेपर में पूछता है भाई, इसलिए मैं करा रहा हूँ। तो क्वेश्चन नंबर दस क्या है, द्विघात समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का two x plus one by three equal to zero के विवेचक का मान क्या होगा। विवेचक क्या होता है पता है, वही उसी की बात कर रहे हैं, विविक्तिकर।
ठीक है, विविक्तिकर यानी कि डी की बात कर रहा है, तो हमें डी फाइंड करना है। अब सिंपल सी बात है यार, इसकी तुलना करने के बाद हमें क्या पता चलेगा कि ए कितना दिया हुआ है तीन, बी कितना दिया हुआ है माइनस का टू, और सी कितना दिया हुआ है वन बाई थ्री। अब डी इक्वल टू हमें निकालना है, डी की वैल्यू क्या आती है बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। तो बस बी की जगह पे क्या रखोगे, माइनस का टू का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का फोर, एक जगह पे तीन रख दिया और सी की जगह पे वन बाई थ्री, ये कट जाएगा आराम से। और दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, और यहाँ पे भी चार, ये ज़ीरो हो जाएगा। ये डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ज़ीरो आएगी। क्लियर है ना, डी की वैल्यू ज़ीरो यानी कि ए ऑप्शन आसान है। विवेचक का बताना था, डी की वैल्यू बतानी थी, हो गया। तुलना करना आना चाहिए, फटाफट आंसर होगा। चलिए, तीनों कंडीशन याद नहीं होगी तब भी दिक्कत आएगी। इस क्वेश्चन में देखिए, समीकरण x square minus five x plus eight equal to zero के मूल क्या है। दोस्तों ये क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं, है ना, ये मत सोचिएगा कि आए नहीं हवा में मैं कह रहा हूँ, नहीं भाई क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। और जब आपके सिलेबस में ही द्विघात समीकरण है तो ऐसा क्वेश्चन आने में क्या शर्मा है भाई, पेपर वाला शर्माएगा थोड़े नहीं कि भाई नहीं देंगे क्वेश्चन को हम, नहीं ऐसा थोड़े ना है, है ना। तो इसमें भी के मूल हैं क्या होंगे, इस इक्वेशन के मूल कैसे हैं, वास्तविक हैं, समान है, असमान है, अवास्तविक हैं, क्या हैं। तो भाई हमें कैसे पता होता है भाई, डी की वैल्यू निकालते हैं, जब डी की वैल्यू ज़ीरो से बराबर, छोटी बड़ी कैसी भी आती है तभी तो हम बता पाएंगे। तो भाई तो सबसे पहले डी की वैल्यू निकालो, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ए इक्वल टू कितना यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन में, वन है, बी इक्वल टू माइनस का फाइव है और सी इक्वल टू एट है। क्लियर है, ये तो हम देख के पता कर सकते हैं भाई तुलना करने के बाद। अब डी इक्वल टू कितना हो जाएगा, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, बी कितना है माइनस का पाँच का स्क्वायर माइनस का फोर, ए कितना है वन, सी कितना है एट, पचम पच्चीस माइनस आठ चौके बत्तीस, है ना। तो क्या आ जाएगा, माइनस की वैल्यू आएगी, माइनस का सात, है ना, माइनस का सात। अब देखिए डी इक्वल टू माइनस का सात आया, तो भाई डी क्या है, विविक्तिकर ही तो है, यानी कि डी की जो वैल्यू है वो ज़ीरो से छोटी है, क्योंकि माइनस का सात जो होता है वो ज़ीरो से छोटा होता है, माइनस का जो माइनस का सात जो है ज़ीरो से छोटा है। तो जब डी छोटा होता है तो हम क्या कहते हैं, तो हम ये कहते हैं कि जो उसके मूल हैं वो वास्तविक नहीं है। ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको समझना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। ये वास्तविक नहीं है। वास्तविक क्यों नहीं है? देखो यार, जो हम सीधा फॉर्मूला लगा देते हो, अंडर रूट के अंदर क्या लिखते थे, B square minus four A C, इसकी वैल्यू क्या आई है, माइनस का सात। अब माइनस का सात के ऊपर जब रूट लगेगा तो इसको आप सॉल्व कर सकते हो क्या? किसी भी माइनस की जो निगेटिव वैल्यू का रूट नहीं निकलता है दोस्तों, ठीक है। और अगर निकलेगा भी तो उसको हम इमेजिनरी रूप से लिखते हैं, तो इमेजिनरी का मतलब वही है, वास्तविक नहीं है ना, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है ना। अब क्वेश्चन नंबर बारह करते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। अब इसमें कह रहे हैं कि इसके मूल अगर वास्तविक हैं तो क्या होगा, तो k less than equal to four है, या k greater than equal to four है, k less than equal to one है, k less than equal to greater than equal to one है, ठीक है। तो ये कंडीशंस हमें यहाँ पे बतानी है। अगर मूल वास्तविक हो तो मूल वास्तविक होने की दो कंडीशन होती हैं, आप जानते हो। पहली बात तो ये कि d अगर बड़ा है ज़ीरो से तो भी वास्तविक होते हैं, और d अगर बराबर है ज़ीरो के तो भी वास्तविक होते हैं, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे दो कंडीशन लग रही है, यानी कि d की जो वैल्यू है अगर greater than equal to zero है तो मूल क्या होंगे, वास्तविक होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपल d की वैल्यू रखेंगे, d के मतलब b square minus four A C is greater than equal to zero. अब यहाँ पे आप खुद देखो यार, इसमें b की वैल्यू क्या है, फोर है, तो यानी फोर का स्क्वायर माइनस का फोर, ए कितना है, वन है, सी कितना है, के है, ठीक है, is greater than equal to zero. इसको सॉल्व करते हैं, चार चार कुछ सोलह हो जाएगा, या इसको हम सोलह लिखे क्यों भाई, इसको जब स्क्वायर ही तो स्क्वायर ही में लिख रहा हूँ, तो क्या दिक्कत है, ठीक है। तो ये जाएगा फोर का स्क्वायर, अब इस वाले टर्म को उधर लेके चले आते हैं तो ये जाएगा फोर के, फोर से फोर कट जाएगा, तो four is greater than equal to k, ये आया। या इसको हम ऐसे लिखें कि जी के जो है less than equal to k है, less than equal to four है, मतलब तो वही है भाई, इसको हम थोड़ा इधर उधर कर दिए हैं, बस वही बात है। कहने का मतलब है जो फोर है, जो वैल्यू है वो बड़ी होनी चाहिए या बराबर होनी चाहिए के के। देखो ऐसा कुछ मिल रहा है, पहला ऑप्शन मिल रहा है, देखो पहला ऑप्शन अब इस चीज़ को हमने इसको कैसे लिखा है ये आपको समझना चाहिए। भाई हमें कहने का मतलब क्या है, फोर जो है बड़ा है या बराबर है के के। भाई पहले ऑप्शन का भी तो मतलब वही है, फोर जो है बड़ा है या बराबर है के के। क्लियर? तो जब वास्तविक होंगे मूल तब दो कंडीशन फॉलो होती हैं, इसके बेस पे हम इस तरह से कर सकते हैं। ये जो हमने ये किया है greater greater than equal to, लोगों को समझ नहीं आता है कि अगर वैल्यू हम इधर उधर ट्रांसफ़र करते हैं तो जो चेंज होता है माइनस प्लस वो कैसे होगा। वो सिंपल होगा, बेसिक तरीके से होगा जैसा हमेशा होता था। इक्वल टू के साइन में वैसा ही यहाँ पे भी होगा। ऐसा कुछ नहीं है कि छोटा का छोटा या बड़ा का साइन लग गया तो कुछ चेंज हो जाएगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर तेरह करते हैं। तेरह क्वेश्चन नंबर वही सेम क्वेश्चन है, मूल समान हो तो के का मान क्या होगा। के का मान क्या होगा भाई, मूल समान होने की कंडीशन क्या होती है, डी इक्वल टू जीरो होती है। ठीक है, डी इक्वल टू जीरो होती है, तो डी इक्वल टू जीरो हम रख देते हैं यहाँ पे, बी स्क्वायर माइनस का four A C equal to zero होना चाहिए, है ना। फटाफट करते हैं इसको। बी की वैल्यू कितनी जाएगी, माइनस आठ, आठ का स्क्वायर और इक्वल टू उधर चला जाएगा फोर, ए की वैल्यू कितनी है वन, सी की वैल्यू हमारी के है। ठीक है, तो आठ का स्क्वायर आठ अठाई चौंसठ हो जाएगा, चौंसठ इक्वल टू फोर के। अब ये फोर फोर से कट जाएगा, चार से कटेगा तो चार एक चार, चार छः चौबीस, है ना, यानी के इक्वल टू कितना जाएगा सोलह। सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी मैच कर रहा है यहाँ पे, आप देखिए। ठीक है, चलिए अब ये थोड़ा क्वेश्चन डिफरेंट है, थोड़ा सा कुछ खास डिफरेंट नहीं है बट थोड़ा सा डिफरेंट है। कह रहा है कि सी एक्स स्क्वायर माइनस का b x plus a equal to zero का विविक्तिकर जो है, यानी कि डी जो है शून्य है, तो समान मूल्य सॉरी समान मूल बीटा क्या होगा। मतलब समझ रहे हो तो यार, जब मूल समान है तो अल्फा और बीटा बीटा ही तो होगा, यानी अल्फा और बीटा एक ही वैल्यू, तो चाहे अल्फा को चाहे बीटा को, बात तो एक ही ना। अब इसकी तुलना करो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तुलना ही तो बात है, A x square plus b x plus c equal to zero से तुलना जब करोगे तो ए की वैल्यू क्या दी हुई है यहाँ पे सी, बी की वैल्यू क्या दी हुई है माइनस का बी, सी की वैल्यू क्या दी हुई है ए। बस इतना समझने वाली बात है भाई, उसने आगे पीछे लिख दिया है, बस एक जगह पे सी, बी की जगह पे माइनस बी, सी की जगह पे ए लिख दिया है बस। अब विविक्तिकर शून्य है तो फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four A c equal to zero, भाई शून्य है क्योंकि, अब बस वैल्यू डाल दो, बी की जगह पे क्या है माइनस का बी फोर, एक जगह पे क्या है सी, सी की जगह पे क्या है ए। अब दोनों को अगर हम इक्वल टू रखें तो क्या हो जाएगा, b square equal to equal to क्या हो जाएगा सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे देखो आप, सॉरी यहाँ पे हमें सब करने की आवश्यकता ही नहीं थी यार, ये सब हम करने की आवश्यकता ही नहीं है। क्या हो रहा है ये, क्यों नहीं आवश्यकता है, आप खुद समझ जाओगे अभी। भाई हमें तो वैल्यू निकालनी है ना यार, हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है, तो x इक्वल टू वो फॉर्मूला लगाओ ना यार, श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगाओ ना, माइनस का b plus minus under root b square minus four a c, जिसको हम बोलते हैं d अपॉन टू ए, ठीक है। तो x is equal to minus का b, अब b की जगह पे वैल्यू क्या है b की, भाई b की वैल्यू क्या है, b की वैल्यू है माइनस का b, ठीक है। माइनस, पहला माइनस फॉर्मूले में है, दूसरा माइनस यहाँ से आया, प्लस माइनस डी की वैल्यू कितनी थी, ज़ीरो थी, साफ साफ दिया हुआ यहाँ पे, तो ये ज़ीरो हो गया अपॉन का टू ए, यानी कि x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस माइनस प्लस का b अपॉन टू ए। यही हमारा आंसर है भाई। ऑप्शन नंबर कौन सा है, option number B upon two A option में है क्या कि नहीं है? हम्म, हाँ गलती कर दी, फिर से गलती कर दी, फिर से गलती कर दी, जल्दबाजी देखो यहाँ पे भाई साहब मेरे। जब यहाँ पे एक जी वैल्यू क्या है, सी है ना, एक वैल्यू क्या है सी, तो यहाँ पे हमें सी लिखना चाहिए ना, तो नीचे क्या आएगा b upon two c, option number A match कर रहा है, बी अपॉन टू सी। इसलिए अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे गलती होगी कि एक जगह पे बी, बी की जगह पे ए, इसलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन बहुत हलवा आने वाले हैं यार पेपर में, क्वेश्चन कठिन नहीं आएंगे। चलिए ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। तो अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक वाइक करते रहना, ठीक है। कह रहा है कि x इक्वल टू वन द्विघात समीकरण a x square plus a x plus three equal to zero एवं x square plus x plus b equal to zero का उभयनिष्ठ मूल हो तो ए बी का मान क्या होगा। उभयनिष्ठ मूल का मतलब समझ रहे हो, यानी कि जो पहली इक्वेशन है और दूसरी इक्वेशन है दोनों का मूल x इक्वल टू वन ही है। अब जब दोनों का मूल है तो दोनों को सेटिस्फाई भी करेगा, तो यानी कि x की जगह पे हम वन डाल देंगे। पहले इक्वेशन की बात करें यहाँ पे, पहले इक्वेशन में a की जगह पे, सॉरी x की जगह पे वन डाल रहे हैं, तो यहाँ पे वन है, सॉरी ए एक्स की जगह पे वन डाला, स्क्वायर किया, प्लस ए लिखा, मल्टीप्लाई में वन प्लस का थ्री इक्वल टू ज़ीरो, तो क्या हो जाएगा a plus a plus three equal to zero. तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू ए माइनस का थ्री, ठीक है, ए इक्वल टू माइनस का थ्री बाई टू। तो ए की वैल्यू यहाँ से आ गई। अब ऐसे ही बी की वैल्यू भी सेकेंड इक्वेशन से आ जाए, ठीक है।
अब बी की वैल्यू यहाँ से निकालो, यहाँ पे भी हम एक्स इक्वल टू वन रख रहे हैं, तो एक्स इक्वल टू वन का स्क्वायर रखा, प्लस का वन प्लस का बी इक्वल टू ज़ीरो, तो ये हो जाएगा one plus one plus b equal to zero, यानी कि बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस का टू। हमसे क्या पूछा है, ए बी पूछा है, यानी कि मल्टीप्लाई ही तो पूछा भाई मेरे, तो मल्टीप्लाई ही तो पूछा है ए बी का, तो ए की वैल्यू कितनी है, माइनस का थ्री बाई टू, बी की वैल्यू कितना है, माइनस का टू, दो दो कट जाएगा, वैल्यू जाएगी माइनस माइनस प्लस तीन, ए बी भी कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए खत्म। कितना आसान क्वेश्चन है, लग रहा है हुआ बहुत खतरनाक, लेकिन है कुछ भी नहीं, ठीक है। तो ए की वैल्यू वहाँ से निकली, ए की वैल्यू वहाँ से निकली, आंसर आ गया। तो दोस्तों ये वीडियो हमारी कंप्लीट हो गई है जी, पूरी क्लास कंप्लीट हो गई है। और अगर वीडियो पसंद आई है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करिए। देखिए हमारे पास उस तरह का इतना भी सिस्टम नहीं है कि हम आपके लाइव अपना फेस दिखा के पढ़ा पाएँ, ठीक है। और वहाँ से थोड़ी प्रॉब्लम भी हो जाती है छोटे कंप्यूटर्स में, ओके। तो जैसा भी हम आपको दे पा रहे हैं ये बेस्ट है, ये बेस्ट है। ऐसा आपको बहुत सी लाइव क्लासेस में नहीं मिलेगा जो आप वीडियो पे देखते हैं, यूट्यूब पे देखते हैं, ठीक है। तो ये मेरी तरफ से बेस्ट है। अभी और भी बेस्ट आने वाला है यार, तो बस लेखपाल भर्ती में लगे रहिए आप लोग। आ, मैं भी लगा हूँ, सब लोग लगेंगे एक साथ और सब लोग एग्जाम निकालेंगे। चाहे आप टीचिंग एग्जाम की तैयारी करें तो भी आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं Anupam Classes से। और नेक्स्ट टाइम जब आप पढ़ने बैठे हैं, आपको मैथ पढ़नी हो तो लेखपाल भर्ती 2022 Anupam Classes सर्च करें या Anupam Classes Lekhpal math search करेंगे तो हमारी वीडियोस आ जाएंगे, आप वहाँ से देख सकते हैं, ओके। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, बस पढ़ते रहिए।